नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel total gyan में। दोस्तों, आज हम आपको आचार्य चाणक्य जी के माध्यम से बताने वाले हैं कि स्त्रियों को कौन सा भाग पवित्र माना गया है। दोस्तों, पुरुषों का धर्म और जाति अलग-अलग होने के कारण इस वजह से वह स्त्रियों के कई अंगों को पवित्र मानते हैं तो कई अंगों को अपवित्र मानते हैं। अलग-अलग व्यक्ति का अलग-अलग धर्म और अलग-अलग विचार होते हैं। इसीलिए आज हम आपको इसी video में बताने वाले हैं जो आपके मन का डर उसको दूर करेंगे। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार कहा गया है कि एक ब्राह्मण के पैर पवित्र होते हैं, एक गाय का पिछला भाग पवित्र होता है, एक बकरी और एक घोड़े का उसका मुंह पवित्र होता है। अगर औरत की बात की जाए तो औरत का हर वह स्थान पवित्र होता है, यानी कि औरत का हर भाग पवित्र होता है, ऐसा वास्तुशास्त्र के अनुसार कहा गया है। आप इस विचार भावना को अपने मन से त्याग दीजिए। स्त्रियों का यह अंग पवित्र होता है और कौन सा अंग अपवित्र होता है, क्योंकि स्त्रियों को हम माँ के रूप में मानते हैं और एक पत्नी के रूप में उसे अपनी बहन पत्नी बनाकर घर लाते हैं और माँ लक्ष्मी के रूप में उनकी पूजा भी करते हैं। दोस्तों, अंत में आपको मैं यही कहना चाहूँगा कि स्त्री का यह अंग पवित्र माना जाता है, इसीलिए हमें स्त्रियों का सम्मान करना चाहिए, उन्हें इज्जत प्रदान करनी चाहिए और स्त्री का कोई भी अंग पवित्र ना मानते हुए या अपवित्र मानते हुए आपको माँ लक्ष्मी के रूप में पूजा करनी चाहिए या पत्नी या फिर बहन के रूप में उनके हर अंग को पवित्र मानना चाहिए। इसीलिए आप औरत की इज्जत करें और आपके मन के डर को हमेशा के लिए दूर करें। तो दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। video कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। video पसंद आई तो video को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।